अस्पताल में जीवन और मौत से जूझ रही है। अभी भी उसकी स्थिति चिंताजनक है। ठीक दो मिनट पहले भी मेरी वहाँ उपस्थित लोगों से बात हुई है, लेकिन सवाल उठता है कि यह पंखा गिर क्यों जाता है, ये गिरने का सिलसिला ऐसा क्यों चल रहा है दिल्ली में? अरविंद केजरीवाल गैंग का चरित्र तो गिर ही रहा है, बच्चों के ऊपर पंखे गिर रहे हैं। अभी तो किसी दिन यह भी समाचार आ सकता है कि स्कूल का आधा हिस्सा ही गिर गया। कई ऐसे स्कूल हैं जो मैं विजिट करके भी आपके सामने खड़ा हूँ। सर्वोदय कन्या विद्यालय मलकागंज का विद्यालय ऐसा ही है, कोई जाकर के देख ले। और ऐसे ऐसे कम से कम 400 विद्यालय हैं जो कभी भी गिर सकते हैं। पंखा क्यों गिर रहा है, अगर इसका छोटा सा हम आपको डिटेल्स दें तो शायद आपको याद आए, हमने एक केस किया है। हरीश खुराना ने, प्रवेश वर्मा ने, नीलकांत बख्शी, ये सब लोग इसमें कंप्लेनेंट है और हमारी उस कंप्लेन को लोकायुक्त महोदय ने भी माना कि इसमें गड़बड़ी है और चीफ सेक्रेटरी से जाँच की रिपोर्ट मांगी गई है। लेकिन आपको याद होगा, हम लोगों को ये आवाज उठाने के कारण हमारे ऊपर मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया मनीष सिसोदिया, जो करप्ट नंबर वन, जिनको दिल्ली में एक्यूज नंबर वन सब कह रहे हैं। और उसी केस में जब आती है जानकारी की रिपोर्ट दिया जाए तो रिपोर्ट जो सामने आती है आप सबको चौंका देगी। हमने केस किए थे कि पांच लाख रुपए के कमरे 25 लाख में बन रहे हैं, पांच का 25, ऐसा दिल्ली के लोग सन्न थे। लेकिन जब ये रिपोर्ट आई है तो आप सभी को जान करके दुख होगा कि ये रिपोर्ट कह रही है कि ये पांच का 25 नहीं, ये पांच लाख का 33 लाख है, ये पांच का 33 हो गया है। ये हमारे दिल्ली के विद्यालयों की शिक्षा की व्यवस्था, जो कमरा बन सकता है पांच लाख में, वो इन्होंने बनाया 33 लाख में। और ये हम नहीं कह रहे, ये रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद कोई भी चौंक जाएगा कि जिस शिक्षा की बात करते हैं उसका देखिए स्थिति क्या है। आप जान के हैरान रह जाएँगे कि इन लोगों ने नंबर ऑफ रूम्स बढ़ाने के लिए, उस लूट को बढ़ाने के लिए टॉयलेट को भी कमरों का नाम दे दिया।
मैं समझता हूं दिल्ली नहीं पूरे दुनिया में यह अनोखी लूट हुई होगी, जहां कमरे बनाने में पांच का तैंतीस तो हो रहा है, लेकिन टॉयलेट को भी कमरा में गिन लिया गया। यह रिपोर्ट कह रही है in 194 schools 1214 toilets were constructed, toilets were counted and projected as classrooms by Delhi government. भ्रष्टाचार की ऐसी भूख, मैं समझता हूं यही कारण है जहां आज एक बच्ची जीवन मौत से जूझ रही है, चलता हुआ पंखा गिर जा रहा है। अगर इस देश में दिल्ली में कोई भी सुनेगा दिल्ली के स्कूल में बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो पंखा गिर जाता है, उस अभिभावक की स्थिति क्या होगी? दिल्ली सरकार में स्कूल में पढ़ाने वाले अभिभावकों की स्थिति क्या होगी? और यह पहली बार नहीं हुआ है, यह पहले भी कई बार हुआ है, लेकिन उसके बाद भी बड़े बेशर्मी से इसको सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ ऐसे लोगों को पुरस्कृत करने की बात करते हैं लोग। आपको जान के दुख होगा, अभी तो शुक्र है बेटी की जान अभी लगता है कि बच सकती है, मगर इसके ऊपर उनका जवाब नहीं आएगा। मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल गैंग का जवाब इस पे नहीं आएगा। आपको जानकर के हैरानी होगी कि ये सेमी परमानेंट स्ट्रक्चर बनाते हैं स्कूलों में, जिसके कारण पंखे गिरते हैं। अब सवाल उठता है, what is semi permanent structure? Semi permanent structure का मतलब होता है कड़ी कुंडी की छत, जो बहुत ही मजबूरी में बनाई जाती है, बहुत शॉर्ट टर्म के लिए बनाई जाती है। दिल्ली के इतने लाखों बच्चों के साथ ऐसा खिलवाड़ क्यों? सेमी परमानेंट स्ट्रक्चर क्यों, परमानेंट स्ट्रक्चर क्यों नहीं? अगर इसके तह में जाएंगे तो एक और भी बड़ी सी कहानी आपको सामने दिखाई देगी। मेरा मानना है ये इन्होंने सेमी परमानेंट स्ट्रक्चर, कड़ी कुंडी की छत बनाने के साथ ही इन्होंने दिल्ली सरकार में पढ़ रहे हमारे बच्चों को खतरे में डाल दिया। और ये सारी जानकारी तो तब आई है जब कोर्ट ने एसीबी जांच शुरू करने के जल्दी की आदेश किया। लोकायुक्त ने मान ही लिया इसमें कुछ गड़बड़ी है, रिपोर्ट मांगी गई है। लेकिन आप सोचिए, बात यहीं तक नहीं है।
जिस दिल्ली सरकार के स्कूलों में मात्र साढ़े साढ़े तीन सौ स्कूलों में ही साइंस पढ़ने की व्यवस्था है, बाकी 1024 के स्कूलों में साइंस पढ़ने की व्यवस्था ही नहीं। यहाँ कोई रमन नहीं निकल सकता, यहाँ कोई वैज्ञानिक नहीं निकल सकता। और उस शिक्षा व्यवस्था की तारीफ करते ये थकेंगे नहीं। हमारी आवाज को आप मानहानि लाकर चाहे जितना भी रोकने की कोशिश करो अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, लेकिन आपको यह जवाब देना होगा कि दिल्ली सरकार ने पांच लाख का कमरा तैंतीस लाख में कैसे बनाया, टॉयलेट्स को भी कमरा क्यों गिना, और आज बेटियां, बच्चे असुरक्षित क्यों हैं, स्कूलों में पंखे क्यों गिर रहे हैं, इसका भी जवाब आपको देना होगा। मुझे लगता है कि इस बात को उठाने के बाद निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी इसका जवाब देगी, लेकिन जवाब इसी मुद्दे पे देना चाहिए। इसको भी डाइवर्ट करने की कोशिश मत करना शराब घोटाले के प्रश्नों की तरह। आपको इसका जवाब देना होगा, क्योंकि इसका जवाब मात्र मनोज तिवारी या शहजाद पूनावाला, संजय मयूख नहीं चाहते, इसका जवाब दिल्ली की जनता चाहती है।
मेरा आग्रह है माननीय शहजाद पूनावाला जी से कि आपको संबोधित करें।
बहुत बहुत शुक्रिया संजय जी। अभी विस्तृत रूप से पूर्व दिल्ली भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष और हमारे सांसद मनोज तिवारी जी ने शिक्षा घोटाले की, क्लासरूम घोटाले की बात रखी है। वन पे वन फ्री से पाँच का तैतीस, ये मॉडल है। और मॉडल क्या है? भ्रष्टाचार के ठेकेदार कहे भ्रष्टाचार मेरा शिष्टाचार, कोई इंक्वायरी हो जाए, कोई जांच हो जाए तो चिल्लाए ये अत्याचार अत्याचार, और फिर असेंबली में बैठकर करे ड्रामा और दुराचार। देखिए मित्रों, आज सवाल सिर्फ इतना पैदा होता है, आपने देखा होगा परसों नोएडा में दो टावर, ट्विन टावर ध्वस्त किए गए, पर दिल्ली की जनता पूछ रही है कि दिल्ली का जो ट्विन टावर ऑफ करप्शन है, एक टावर है शिक्षा घोटाले का और दूसरा टावर है शराब घोटाले का, और इस दोनों टावर का जो बिल्डर है मनीष सिसोदिया। देखिए कितनी विडंबना की बात है कि दुनिया में एक लौता ऐसा केस होगा जहां पर शिक्षा मंत्रालय और शराब मंत्रालय दोनों एक ही बिल्डर, एक ही व्यक्ति के हाथ में, और इस बिल्डर, इस मंत्री ने दोनों ही tower of corruption, twin tower of corruption खड़ी कर दी। एक शराब घोटाले की टावर ऑफ करप्शन, दूसरी शिक्षा घोटाले की टावर ऑफ करप्शन। और जनता पूछ रही है कि केजरीवाल जी ऐसी क्या मजबूरी है आपकी कि ये दो twin tower of corruption of Delhi, Delhi के ट्विन टावर ऑफ करप्शन को ध्वस्त करने में या कम से कम उनका इस्तीफा लेने में आप इतना कतरा क्यों रहे हैं?
मॉडल तो ये भी बन गया है कि मांगा जनता ने पाठशाला, दिया केजरीवाल ने मधुशाला। मांगा जनता ने पाठशाला, दिया केजरीवाल ने मधुशाला। और अब जब हम सवाल पूछते हैं कि इस मधुशाला में जिस प्रकार से हुआ घोटाला, तो अब ये जवाब देने के बदले कभी न्यूयॉर्क टाइम्स पर चले जाते हैं, कभी एलजी पर चले जाते हैं, कभी गुजरात चले जाते हैं, कभी 2024 चले जाते हैं, कभी असेंबली में पहुंच जाते हैं। असेंबली में किसी भी बहुमत टेस्ट की जरूरत नहीं है। जनता जो है वो करप्शन का टेस्ट चाहती है, कॉन्फिडेंस का टेस्ट नहीं चाहती। जनता करप्शन का टेस्ट करवाना चाहती है, आप कॉन्फिडेंस का टेस्ट करवा रहे हैं। सवाल ये भी पैदा होता है कि असेंबली में बहुमत के कॉन्फिडेंस को साबित करने की जरूरत नहीं है। जनता में यदि कॉन्फिडेंस है आपको तो जाकर जवाब दीजिए। देखिए, 38 दिन हो चुके हैं। 38 दिन का मतलब लगभग 43 लाख सेकंड। 43 लाख सेकंड से हमारे 15 सवाल शराब घोटाले को लेकर वही हैं। और इस मंच पर चाहे मीनाक्षी लेखी जी हो, चाहे परवेश वर्मा जी हो, सुधांशु त्रिवेदी जी हो, गौरव भाटिया जी हो, संबित पात्रा जी हो, आदेश गुप्ता जी, हरीश भाई, मनोज।